देखिए जो वीडियो है, ये थोड़ी सी ऑफ़ टॉपिक है, जो हमारी सीरीज़ चल रही है इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स की, उससे थोड़ी सी ऑफ़ है। ये मैंने इसलिए ऑफ़ टॉपिक इसलिए चूज़ किया क्योंकि मैंने देखा कि अभी सरसों में पहला पानी जा रहा है तो क्यों ना एक इस टॉपिक पे वीडियो बना दी जाए। देखिए क्या होता है कि हमारे किसान भाई हैं, वो नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाशियम के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि ये कॉमनली यूज़ होती हैं। यूरिया में, डीएपी में, एनपीके में यही होता है। लेकिन हमारी फ़सल को इनके अलावा भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उनकी ज़रूरत पड़ती है। उन्हीं में से एक आता है सल्फ़र। सल्फ़र के बारे में बहुत कम किसान भाई जानते हैं और मैं आज इसी टॉपिक पे वीडियो बनाने वाला हूँ ताकि जो हमारे किसान भाई हों जागरूक हों। देखिए क्या होता है कि जो सल्फ़र है वो बहुत सारे तरीके से हमारी फ़सल के लिए लाभदायक होता है। सल्फ़र का कुछ ऐसा है, सल्फ़र एक और फ़ायदे अनेक। वो कैसे? सल्फ़र एक इंसेक्टिसाइड की तरह काम करता है, फंगीसाइड की तरह काम करता है, ग्रोथ रेगुलेटर की तरह काम करता है और फर्टिलाइजर की तरह काम करता है। अब बात करते हैं इंसेक्टिसाइड की तरह काम कैसे करता है। सल्फ़र से जो आपके खेत के अंदर सफ़ेद मक्खी आती है वो नहीं आती और आपकी फ़सल का बचाव हो जाता है। तो आप सरसों में उसका प्रयोग कर सकते हैं अभी। दूसरा फंगीसाइड की तरह। देखिए क्या होता है कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, बरसात और सर्दी के मौसम में धूप कम निकलती है, इससे मॉइस्चर बढ़ जाता है। मॉइस्चर बढ़ने से फंगस लग जाती है। तो जो सल्फ़र होता है फंगस से और रस्ट से दोनों से बचाता है। फिर बात करते हैं ग्रोथ रेगुलेटर की तरह। अंदर जो क्लोरोफिल की मात्रा है उसको बढ़ा देता है। अब क्लोरोफिल क्या होता है? क्लोरोफिल जो आप पत्ते के अंदर हरा रंग देखते हो क्लोरोफिल है। वो फोटोसिंथेसिस करने में उसकी मदद करता है। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या होती है? देखिए फोटोसिंथेसिस एक ऐसी प्रोसेस है जिससे जो प्लांट है वो अपना फ़ूड प्रिपेयर करता है, मतलब अपना खाना बनाता है। और जब क्लोरोफिल की मात्रा अधिक होगी तो फोटोसिंथेसिस भी उतनी अच्छी होगी, इससे क्या होगी, उसकी ग्रोथ बढ़ेगी। आपके खेत में सल्फ़र की मात्रा टेन पीपीएम से कम आ रही है तो समझ लीजिए आपके खेत के अंदर सल्फ़र की मात्रा की कमी है। अगर वो दस से बीस आ रही है तो बिल्कुल सही मात्रा है। अगर बीस से ऊपर आ रही है तो सल्फ़र की जो मात्रा है वो अधिक है। बीस पीपीएम से अधिक आ रही है तो सल्फ़र की मात्रा अधिक है आपके खेत के अंदर। अब आपको बता देता हूँ कि अभी अगर आप सल्फ़र डालोगे पहले पानी के साथ उसके क्या फ़ायदे होंगे। देखिए कि जैसे पाइनियर की बहुत सारी वैरायटी आती हैं, जैसे पैंतालीस से चालीस वैरायटी है और भी बहुत सारी पाइनियर की वैरायटी है, उनके अंदर क्या होता है कि ठंड लग जाती है, हमारी फ़सल का ऊपर ठंड का प्रकोप हो जाता है। वो ऐसा इसलिए क्योंकि जो फली होती है उसके ऊपर का जो छिलका होता है वो पतला होता है, इससे उसमें ठंड लग जाती है। और जैसे कोरल है, कोरल में ठंड की शिकायत नहीं आती, ऐसा इसलिए क्योंकि उसके जो ऊपर की जो फली का जो छिलका है वह मोटा होता है और उसमें सर्दी का प्रकोप नहीं होता। कोरल में तो ऐसा है कि जितनी ज़्यादा सर्दी होगी उतनी ज़्यादा प्रोडक्शन आएगा, लेकिन इन वैरायटियों में ऐसा है इनको ठंड लग जाती है। तो अगर आप अभी सल्फ़र डालेंगे तो एज ए इंसेक्टिसाइड भी काम करेगा, फंगीसाइड भी काम करेगा, फंगस से बचाएगा और ग्रोथ रेगुलेटर की तरह भी काम करेगा और मेन बात ठंड से बचाएगा। तो सल्फ़र को डाल लो मेरे कहने से।